अगर तुमने एक नया Windows डिवाइस खरीदा है या तुमने जिंदगी में कभी कोई Windows का डिवाइस खरीदा है जो तुम अभी भी यूस कर रहे हो तो यह वीडियो तुम्हारे लिए क्योंकि इस वीडियो में मैं तुम्हें कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगा ट्रिक्स बताऊंग जिनसे तुम अपने Windows device की performance and privacy को maintained रख सकते हों So without wasting any time, let's get it started Hey everyone, what's up and welcome to Shutter Hey everyone, what's up and welcome to Shutter Closed मैं हो Puru Arora and आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसी पांच सेटिंग्स बताऊंगा जिनसे आप अपने Windows की performance and privacy दोनों को maintain रख सकते हो So start करने से पहले एक advice, dark mode, अपनी Windows को dark mode पे करो जैसे कि आप लोग जानते हो, dark mode इस ताइम ट्रेंड पे है, dark mode अच्छा लगता है सब चीज़ों पे आज कल dark mode हर जगा आचुका है, instagram, twitter, facebook, नहीं, facebook पे नहीं आया But तुम्हें feeling समझो यार, feeling समझगे न, dark mode Windows पे भी करो यार, कब तक white theme चलाओगे, dark mode लगाओ, cool बनो जो theme तुम रखना चाहते हो, अब तुमने dark mode enable करी लिया है, तो अब मैं start करता हूँ, अब लिस्ट की पहली चीज से, keyboard shortcuts अब तुम लोग कोई apps यूज करते हैं, तुम regular basis पे apps यूज करते हो, तो उन्हें easily assess करने के एक तो सबसे easy तरीका है, कि तुम desktop पे रख लोग, बट desktop पे कितनी apps रखोगे, desktop को minimal भी तो रखना है, clean, saaf, sutra, या apps के shortcut से भर देना है, अब दूसरी चीज जो है, वो है keyboard shortcuts, हाँ तुम अपनी जो भी app यूज करना चाहते हो, वो फ्रीक्वेंटी यूज करते हो, उसके keyboard shortcuts बना लो, और keyboard shortcuts के help से, तुम उस app को easily खोल सकते हो, इससे तुम्हारी productivity इंक्रीज होगी, तुम्हारी speed इंक्रीज होगी, क्यूंकि तुम्हें कई settings में जाके, कई folders में जाके, वो app करनी नहीं पढ़ रही हो, तुम directly keyboard shortcuts से कहीं से भी launch कर सकते हो, कैसे भी launch कर सकते हो, सबसे पहले, अब start menu में जाकी cmd type करो, अब इससे command prompt खुल जाएगा, एंद उसमें ये command type परो, तुम्हें स्क्रीन पर जो command दिख रही है ना, इस command को type करोगे तुम, तो एक folder खुल अब shortcut key में वो combination आजाएगा, प्रेस okay, अब इस shortcut को delete कर दो and you're done, अब यह दूसरी चीज है ना, I can bet, तुम लोगों ने जिंदगी में एक बार तो at least, एक बार गया पता नी कितनी बार encounter करी होगी, तुम Windows पर game खेलो, Microsoft Paint चलाओ, MS Word पर type कर रहे हो, blue screen of death कभी भी भी आजाती ह यार, and blue screen of death एक बार आ गई न, Windows reinstall करनी पड़ती है, हर बार starting से reinstall करो, सब से आपा दुबारा से करो, अब इसका जो सबसे easiest और सबसे बढ़िया solution है, वो system restore point, अपना एक system restore point बना लो, and जब तुम्हारी Windows blue screen of death से मर जाए, उस restore point से उसको दुबारा recover कर लो, अब system restore point बनाने के लिए सबसे पहले start menu पे जो और महां पे search कर दुबार तो तुम्हें option मिल रहाए कि system restore point की, उस पर जब क्लिक करोगे तक dialogue box खुल जाएगा, उसमें अब तुम्हें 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 अपनी Windows इंस्टॉल करी है, उस पर स्लेक्ट करके configure को प्रेस करो, अब तुम्हें एक नया dialogue box खुल जाएगा, इसमें turn on system protection करो, and आप जो memory अलोकेट करना चाते हो system restore point के लिए उतनी allocate कर दो OK, and अब OK करने के बाद, आप नीचे create पे click कर दो, इससे आपका system restore point click हो जाएगा, this will take some time depending upon your computer configuration, तो उसके बाद आपका system restore point create हो अब इतफ करा क्यों यार क्या कर रहे हो तुम लोग करो, and उसके साथ के bell icon को भी press कर दो, so that you never miss out on any of my video, and साथ में में को थोड़ा watch time मिल जाएगा, चैनल को support कर दो यार, तुम लोग support करोगे, तु ही तो चैनल बढ़ेगा, privacy, so privacy, आजकल बड़ा hype में चल रहा ना, privacy, तुम privacy का आजकल बहुत बहुत जादा importance है हमारी life में क्योंकि हमारा सारा data अब online हो चुका है, systems पे हो चुका है, and हमारा data बहुत easily हमारे against भी यूज किया जा सकता है, कुछ windows भी हमारा data लेती है, as in feedback की farm में की, अपने आपको improve करने के लिए हमारा data लेती है, but आप उस चीज को भी easily बंद कर सकतो, settings में जाके, अपनी privacy इप्रूफ करने के लिए simply settings में जाओ, और वहाँ से privacy option चूज कर लो, उसमें जाके तुमें चार options मिलेंगे, and उन चारो को disable करतो, अगर तुमने कभी भी अपने windows वाली disk में इशू स्पेस कर रहे हैं, कि space खतम हो गई है, windows update के बाद तुम लोगों के लिए, windows का smart sense on करो, windows ना एक setting देती है, smart sense, इससे क्या आता है, कि तुम्हारी जो storage है, windows update के कारणी भर रही है, उसको clean करता रहता है, अब जैसे कुछ files होती है, वो redundant हो जाती है, मतलब windows को चाहिए ही नहीं होती, तो अपने आप windows देखता है, कि जो 60 दिन से जादा files यूज नहीं हुई है, पुरानी files यूज में नहीं हारी, वो अपने आप उनको delete कर देता है, यह सिरफ windows के files को delete करता है, तुम्हारी खुद की personal files को नहीं rate करता, अब इससे तुम्हारी windows वाली disk के अंदर space बची रहती है, यह बहुत जादा काम आती है, अगर तुम अब मैंने तो on करके रखा है, तुम लोग इसे on कर सकते हो, जब on करोगे तुम्हें नीचे configure करने की option मिल जाएगी, अब उस option में जाके तुम्हें जैसे जिससाब से इसको रखना है, उससाब से adjust कर सकते हो, यह मेरी settings है, जैसे मेने रखा हुआ है, अभी तो last season, मैं इसको भी बैट लगा के कह सकता हूँ कि तुम लोग एक साथ हुआ होगा, कभी मज़े से अपना laptop को shut down करा, बैग में डाला और चलेगे, महाँ पर जाके जब laptop निखा बैटरी डेड, क्योंकि अभी भी आपका laptop force close all apps पे अड़ा हुआ है, हुआ है ना यह, I knew हुआ हुआ है, the force close, अब सबसे पहले, स्टार्ट पे जाके सर्च करो, रेजिस्ट्री एडिटर, अब जब तुम्हारा रेजिस्ट्री एडिटर खुल जाएगा, तो उसमें बहुत सारी फाइल्स दिखेंगी तुमें, और लेट साइट पे एक नविगेशन मैन्यू में लेगा, अब उस में लिग की हल्प से जिस पी फूलडर में रिखो तुम महां से बाहर आ जाओ, हो कार इस फोल्डर के अंदर बात आओ, अब इस फोल्डर के अंदर जा लोहँ है एंड रीजिए मनर्ल के अंदर जाके उन्दर के अंदर तुम्हें चाहना है ंदरज दीज्यक्क्र स ludziач I create career double click करने उसकी value set कर देनी है तो अगर अब तुम लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा ना like it share this video and subscribe अगर नहीं अच्छा लगा तो भी सब्सक्राइब कर लोग कि अगला वीडियो कि आपका तो तुम्हें अच्छा लग जाए अच्छा गंटेंट आलता है यार देखा करो तो चलो, see you guys next time झालता है